नमस्कार दोस्तों में रना में विमल सिंग बाला जी स्टेड एड़ा में आपका स्वागत है सविधान पर आधारित हम आपको प्रस्ण करा रहे हैं तो इससे पहले हमने आपका पार्ट नमबर 19 देखा था यदि नहीं देखा हो idoside my button फिश्लाला वीडियो आपको मिल जाएगा जिसमें हम आपको 30-30 प्रस्म करके जहें वो करा हो है है आज हम देखेंगे हमारा सेट नंबर जो है वो 20, जिसमें हम आगे के 30 प्रस्ट जो है वो प्रेक्टेस करेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं, प्रस्ट नंबर जो है वो आपका 65 से, और complete प्लेलिस्ट आपको प्लेलिस्ट में जो है वो मिल जाएगी, जिसमें आप इसे पहल के प्रस्ट देख चुक सकते हैं, जिसे पहली के क्लासेश देख चुक सकते हैं, तो 61 प्रस्ट आपका है कि निर्विरोध चुने जाने वाले एक मात्र राष्ट पती जो है वो कौन थे, अंसर की बात करते हैं इन चारों में से, तो आपका ओप्शन है आपर C वाला याने क नीलम संजीव रेड़ी, ये कुशन हमने 50 वली क्लास में आपसे पूछा भी था, पर कह था नेक्स वली क्लास में इसका आंसर जो है वो देंगे, तो आपका ओप्शन है आपर C वाला, यने की नीलम संजीव रेड़ी जो है आपका ओप्शन सई होगा, तो आंसर तो यहां पर C होगा पर इस चीज को भी समझेए कि राश्टपती से संबंदित पूछा जे कि आर्टिकल कौन सा है तो 52 है आपका राश्टपती जो है इसका प्रावधान किस अनुच्छेद में किया गया है तो 52 में जो है बुकिया गया है और 53 में कहा गया है कि संग्य की कायरेपाली क सकती राश्टपती में नहीं तो होती है तो वो भी आपका राश्टपती से संबंदित है और 54 में कहा गया है कि राश्टपती का निर्वाचक मंडल इसमें संसद और जो विधान सबाएं उनके निर्वाचिस सदस से भाग लेते हैं तो वो भी सभी इसमें आते हैं C वाला आपका option आपर सही होगा अगला प्रसंद देखते हैं राष्टपती द्वारा राष्टपती पर महावयोग जो है उसका आरोब संसत के किस सदन के द्वारा जो है वो लगाया जाता है राश्च्पती पर महावियोग का आरोब संसत के किस सदन द्वारा लगाया जाता है बताईए कौन से सही होगा राजसभा, लोगसभा, संसत के किसी भी सदन या फिर इन में से कोई नहीं तो अंसर की बात करते हैं इन चारों में से तो आपका आप्षन कोई पर्टिकुलर आपका संसत नहीं होगा आप कहेंगे कि संसत के किसी भी सदन द्वारा जो है वो लगाया जा सकता है महावियोग प्रस्ताव और जब सविधान का उलंगन होता है दुर्वेभार होता है या फिर अक्षमता साबित हो जाती है नियुमों के वितावी कोई कारे होता है तो बहुत सी ऐसी अलगलग परिस्तियां है जहापर महावियोग प्रस्ताव संसत के किसी भी सदन में लाया जा सकता है परंदु लोग सवा में से पेस करने के लिए कम से कम 100 संसत जो है उनके दस्तकत चाहिये होते हैं और राजसभा में से पेस करने के लिए कम से कम 50 संसतों के दस्तकत जरूरी होते हैं अगला देखते हैं कोई वेक्ती राष्ट्पती पत के लिए अधिक्तम कितनी बार निर्वाचित हो सकता है एक, दो, तीन या फिर कोई सीमा नहीं है बताईए इनने से कौन सा जबहे है, वो सही होगा एड़ी अंसर की बात कर लेते हैं तो आपका उप्शन, इसकी किसी भी प्रकार से कोई सीमा जबहे है आपकी नहीं है जैसे अगर बात करें, पंडित जबाला नहरु जी की, नहीं, राश्टपती की बात हो रही है तो हम बात करते हैं, डॉक्टर राजेंद प्रसाद जी की तो वो इस पद पर दो कारेकाल उन्होंने पूरा किये थे और पहले वो राश्टपती भी थे, डॉक्टर राजेंद प्रसाद, ऐसे पूछ ले जाता है कि महिला राश्टपती पहली कौन थी, तो प्रतिबाद देवी सिंग पाटिल जी थी, जो की बारवी नंबर की जब रही थी, तो ये सारी चीज़े आपको पता होना चाहिए, अगला देखते हैं, ये कोशन बहुत पूचा जाता है, तब राश्टपती को पद और गोपनियता की सपत कौन दिलाता है, बताइए कौन सा जो है, वो सही होगा, उप राश्टपती दिलाता है, या फिर उचितम नहले के मुखिन अधीस, या फिर प्रधान मंतरी, या फि करके, क्योंकि लोग सबाद्यक्ष और प्रधान मंतरी, ये सब तो नहीं होगे, ये तो आप A और B में ही जादा तर कन्फ्यूज होते हैं, तो चली अंसर की बात करते हैं, तो भारत का मुख्य नहाधीस, जिसको हम उचितम नहले सुप्रीम कोर्ट जो है, उसके मुख्य न अब देखेंगे, एक सरकमिश्टेंस अलग-अलग अपको दे रखी होती है, अगर ये नहीं मौद्यूत है, तो उसकी जगा ये भी कर सकता है, अगला देखते हैं, अगला प्रस्न है, उप राश्टपती के निर्वाचक मंडल में सामिल होते हैं, सिर्फ राजसभा के सदस सिर्फ लोगसभा के सदस से, राजसभा लोगसभा के निर्वाचे सदस से, या फिर राजसभा और लोगसभा के सदस से, कौन सा इन में से सही होगा, उप राश्टपती के निर्वाचक मंडल में सामिल होते हैं, अंसर की बात करते हैं इन चारों में से, तो आपका option राजस सभा और लोग सभा के सदस्त जो है आपका option बिनकुल सई होगा और question ये भी पूचा जाता है कि उपराश्टपती जो है इसके लिए क्या-क्या सडते होती है तो भारत का नागरी को आयू पूछ लिए जाती है तो 35 वर्स की जो आयू है वो पूरी कर चुका हो राजसभा जो ह उसका सदस्य निर्वाचित होने के लिए उसमें अहरता हो तो ये कुछ पॉइंट होते है अच्छा उपराश्पती के संदर में कि उसका जो निर्वाचन है वो किस माध्यम से होता है तो आप कहेंगे संसत के दोनों सदन यहाँ पर लिए राजसभा लोग सभा के सदस्टी तो अंसर याँ पर D सई होगा अगला देखते हैं अगला प्रस्वाट भी बहुत पूचा जाता है कि भारत के जो उपराश्पती है भारत के उपराश्पती को पद से कौन हटा सकता है मंत्री बंडल की सला से राश्टपती हटा सकता है राश्टपती की सम्मती से लोगसभा अटा सकता है लोगसभा की सम्मती से राजसभा अटा सकता है राश्टपती की सम्मती से राजसभा अटा सकता है तो कौन साइड में से सही होगा? तो चलिए अंसर की बात करते हैं इन चारों में से तो आपका option है आपर संसद अगर दिया हो केवल केवल option में संसद दिया हो तो आप संसद के option के साथ जाएजे और संसद आप जानते लोगसभा, राजसभा, राश्वतीनी से मिलकर वनी है मंत्री मंडल वाले option काट दीजे, राश्वती वाले option काट दीए लोगसभा राजसभा दे रखा है सी वाला आपका option सही होगा लोगसभा की समति है उससे राजसभा ये जोड़े उप राश्वती को पत से हटा सकते हैं क्योंकि राजसभा क्या करती है वो बहुमत से प्रस्ताव पारित कर सकती और लोग सभा क्या करता है? इसे पारित कर सकता है और राश्टपती का इसमें कोई रोल नहीं होता है यह चीज को भी समझके रखेगा एक कोशन यह भी आता है जो सर्वोच नहले के नायदीस है उनकी न्युक्ती किसके द्वारा होती है तो वो राश्टपती के द्वारा होती है पार अंसर यहां पर सीवाला सही हो जाएगा बढ़ते हैं अगले प्रस्ति की तरफ अगला प्रस्ति देखते हैं राजसभा की बैटको का सभापतित्व कौन करता है? राश्टपती, उप राश्टपती, प्रधान मंत्री, राजसभा का उप सभापती कौन सा इन में से सही होगा? राजसभा की बैटको का सभापतित्व कौन वो करता है? अंसर की बात करते हैं इन चारों में से तो आपका option उपराश्टपती जो है बीवला option ये आपका सही होगा जो कि आप क्या कहेंगे राजसभा का सभापती जो होता है और वरतमान में कौन है सभापती तो आप कहेंगे वेंक्या नाइडू है उपराश्टपती वरतमान में कौन है तो वेंक्या नाइडू है और question direct भी बूचा राता है राजसभा जो है उसके सभापति यहां पर लिखा है बैटको का सभापति तो direct ऐसे बूच लिए आता है कि राजसभा के सभापती कौन होते है तो आपके भारत के उपराश्च्पती होते हैं अगला प्रसन है किस एक मात्र उपराश्च्पती की म्रत्यू पद पर आसीन रहते हुए हुई जैसे होता ने retirement होता है एक जैसे आपका time period रहा है कि आप इस समय राश्च्पती के पद पर हैं तो राश्च्पती के पद पर रहते हुए इनमें से किन की म्रत्यू हुई वो यह चलिए अंसर की बात कर लेते हैं तो आपका कृष्ण कांत जी जो है वो सही होगा उपराश्पती की मृत्यु जो है पद पर आसीन रहते हुए जो है वो हो गई थी ऐसे याद रख सकते हैं कि कृष्ण जी ने उपर बुला लिया पद पर रहते हुए ऐसे थोड़ा सक कृष्ण कांत नाम को याद रख सकते हैं अगला प्रसंद पूछा किया है इन में से कौन संसत का इस्थाई और उच्छ सदन होता है बताइए लोग सभा या फिर राज सभा या फिर दोनो या फिर इन में से कोई नहीं अब इन में से कोई नहीं और दोनों तो नहीं होगा दोनों तो नहीं होगा क्यों क्योंकि दोनों इसलिए नहीं होगा आपको एक उच्छ सदन होता है एक निमने सदन होता है अंसर की बात करते हैं तो उच्छ सदन जो होता है वो आपका राज सभा जो होता है और साथ ही साथ ये इस्थाई सदन के रूप में भी जाना जाता है अगर आपसे पूछा जाए लोकसभा के बारे में तो ये निमने सदन होता है अगला देखते हैं राश्ट पती दोरा राजसभा में कितने सदस्यों को मनोनीत किया जाता है 10, 11, 12, 14 कौन साइन में से सही होगा? अंसर की बात करते हैं तो आपका 12 यहाँ पर जो है वो सही होगा राजसभा जो है इसमें राश्ट पती के दोरा 12 सदस्यों को मनोनीत जो है वो किया जाता है और इन्हें हम नामित सदस्य के नाम से जो है वो जानते हैं दारक नामित सदस्य करके भी कई बार जो है वो पूछ लिया आता है एक प्रस्ना यहसे भी आता है कि राजसभा जो है इनके सदस्यों की अधिक्तम संक्या कितनी नडधारित है दो सो पचास जो है वो नडधारित है और इनमें 12 सदस्यों आ जाते हैं सरला में जो रा है उससे आपका राजसभा हो जाएगा उसका आर्टिकला सी है और ला जो है उससे लोगसभा हो जाएगा उसका आर्टिकल 81 है तो ग्रम से है 79, 80, 81 संसत राजसभा लोगसभा तो यह जो है इसकी ट्रिक होती है इससे आप आर्टिकल भी याद रख सकते हैं अंसर की बात करते हैं, तो सबसे ज़्यादा जो प्रतिनिती हैं, वो आपके उत्तर प्रदेश में हैं, क्योंकि जितनी ज़्यादा जनसंज्या होगी, उसी के अकॉर्डिंग उतनी ज़्यादा सीटे होगी, यूपी आपका इसमें आता है, और राजसभा के बारे में हमने उ आम चुनाओ, इसको भारती आम चुनाओ भी कहते हैं, ये जो है, वो कब हुआ था, अंसर की बात करते हैं इन चारों में, तो आपका 1952 में जो है, वो पहला आम चुनाओ था, आपका B वाला आपका उप्शन है आपर, जो है, वो सही होगा, और स्वतंद भारत में का घठन हुआ, ऐसे करके भी आता है, तो 1952 आप्शन के साथ ही, आप जो है, वो जाएंगे, तो आंसर आपका 52 हो जाएगा, अगले प्रस्न पर पढ़ते हैं, अगला प्रस्न आपका है, लोग सभा का चुनाओ लड़ने के इच्चुक व्यक्ति की निवनितम आयू कितनी ह होनी चाहिए, अंसर की बात करते हैं, तो आपका उप्शन में से 25 वर्स जो है, वो सही हो जाएगा, लोग सभा का सदस बनने के लिए निवनितमायू, 25 वर्स होनी चाहिए, और राज सभा का सदस बनने के लिए निवनितमायू, 30 वर्स होनी चाहिए, गन्फ्यूज आपको न हो तो राजसभा तो याद भी ऐसे रख सकते हैं क्योंकि राजसभा मैंने बताया था उच्छ सदन होता है तो उसका जो एज होता है वो भी आपका ज्यादा होता है तीस वर्स होता है तो लोगसभा राजसभा में कंफ्यूजन हो तो ऐसे आप याद रख सकते हैं लोगसभ जिस सबसे अधिक प्रतिनिधी लोगसभा में भेजता है यूपी, बिहार, पश्यम बंगाल, आंदर प्रदेश कौन सा जो है वो सही होगा तो अभी हमने क्वेशन देखा था आपको हमने बताया कि जनसंख्या जितनी जादा होगी उसी के according सीटे होगी और उसी के according प्रतिनिधी भी जो है वो लोगसभा में भेजे जाएंगे यही चीज़ आप पर प्रसंद भूचा गया है समझ गयोंगे आप अंसर तो आपका option A यानि की उत्तर प्रदेश जो है वो सही होगा सबस्क्राइब करते लोगसभा में आदिवेशन जो होते हैं उनके बीच अदिप्तम कितने समय समय प्रदान मंत्री लोगसभा का महासचिव राश्पती या फिर लोगसभा अध्यक्ष धन विद्यक के बारे में जो है वो पूछा गया है चली अंसर की बात करते हैं तो धन विद्यक किस अनुच्छे से संबंदित है तो आप कहेंगे 110 से जो है ये संबंदित है और इसका निर्णय कौन लेता है तो इन चारों में से अंसर की बात करते हैं तो जबा अध्यक्ष जो है option D वाला यहां पर सही होगा कोई धन विद्यक कोई विद्यक आपको सुना होगा अपने एक वित्विद्यक होता है तो अगर आपके दिमाग में यह आए कि धन विद्यक और वित्विद्यक में क्या difference होता है तो जो धन विद्यक होता है वो आपका जो वित्विद्यक है उसके रूप में जाना जाता है और जो वित्विद्यक होता है वो धन विद्यक नहीं होते हैं और जो धन विद्यक होते हैं वो आपके किवल संसद और जो राजविद्हान मंडल है उनमें मौझूद होते है वो बुलाता है most important question है राष्टपती प्रधान-मंत्री लोकसभा अध्यक्ष या विपक्ष का नेता कौन सा इन में से सई होगा संयुप्त अधिवेशन अंसत्का यानि कि लोकसभा और रासभा दोनों को मिला कर बुलाने की छमत्या जो है वो किसमें होती है अब कोई बड़े अधिकारी होगा जैट से बात है जो दोनों के अधिवेशन को बुला रहा है संयुप्त रूप से बुला रहा है तो ऐसे आप अंसर की बात करते है तो राष्ट पती आपका जो है वो सही होगा बुलाने का जब भी बात होगी कौन बुलाता है तो राष्ट पती होगा एक कोशन यही आता है संयुप्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन जो है वो करता है तो अध्यक्षता कौन करता है तो लोकसभा अध्यक्ष जो है वो करता है ये दोनों प्रस्ण में डिफरेंस होता है संसत के सयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है अगर इस प्रकार से question आएगा तो आपकी धानर किएगा लोग सभा के अध्यक्ष के द्वारा होती है बुलाता कौन है सयुक्त बैठक को तो राश्टपती बुलाता है और सयुक्त बैठक भारत के राश्टपती जो बुलाता है वो किस अनुच्छेद के अंतरगात आता है तो वो 108 आर्टिकल में जो है आपका आता है अच्छा ऐसा भी है कि अगर लोग सभा अध्यक्ष ना हो तब कौन सयुक्त अधिवेशन की पाध्यक्ष कर सकता है या फिर वो भी नहीं है तो उप सभापती भी जो है वो कर सकता है या फिर राजसभा के सभापती कर सकते हैं तो यह सब कंडिशन इसमें होती है अगला प्रस्न है आपका प्रधान मंत्री की नियुक्ति कौन करता है लोग सभाध्यक्ष राश्टप की नियुक्ति जो है वो करता है भी वाला आपका उप्षन है आपर सही होगा अगला देखते हैं कि स्वतंत्र भारत के पहले प्रधान मंतरी जो है वो कौन ते उपर प्रस्न आया भी था एक उसके प्रस्न के explanation में हमने बताय भी तो कौन सा सही होगा वलब भाई पटेल राजिन पिरसाथ जवालना लेरू महात्मा कांदी कौन सा सही होगा आँसर की बात करते हैं तो पंडि जवालना लेरू जो है आपका सही होगा स्वतंतर भारत के पहले प्रधान मंतरी जो है ये थे अगला प्रसन देखते हैं, आसी नमबर, कि प्रधान मंत्री या कोई मंत्री जो संसद के किसी भी सदन का सदस्य नहीं है, उसे मंत्री पत पर बने रहने के लिए कितने दिनों के अंतर संसद का सदस्य बनना अनिवार जो है वो, या आवश्यक जो है वो होता है, तीन महीने, शे महीने, नौ महीना, एक वर्स कौन सा सई होगा, सर्त लिखी रहती हैं कि उसको इस सदन का अद्यक्ष होना चाहिए, तो वो अवधी कितनी होती है, अंसर की बात करते हैं चारों में से, तो छे महा की वो अवधी होती है, तो भी वाला आपका आप्शन सई होगा, अग्ल मंत्री परिसत कामुविक रूप से किसके प्रती उत्तरदाई होता है तो अंसर की बात करते हैं लोग सभा जो है आपका ओप्षन यहां पर सही हो जाएगा किसके प्रती उत्तरदाई लोग सभा के प्रती जो है उत्तरदाई होता है अगला देखते हैं यदि किसी मंतरी के विरुद्ध आविस्वास मत पारित हो जाए तो सिर्फ सम्बंधित मंतरी त्याग पत्र देता है, प्रधान मंतरी को त्याग पत्र देना होता है, मंतरी पर सद्श्टीफा देता है या इन में से कुछ भी नहीं होता है। ये कुछ option थोड़ा सा अलग type का है, कुछ भी नहीं होता है, बताइए सही कौन सा होगा, यदि मंत्री के विरुद्ध आविस्वास मत पारित हो जाए, तो इन में से क्या जुख हो होगा, अंसर की बात करते हैं, तो केवल मंत्री के विरुद्ध अगर अविस्वास प्रस्ता हो आ रहा है, तो सिर्फ आप कहेंगे मंत्री ही त्याग पत्र देगा, ये वाला आपका अंसर होगा, अगर बात की जाएगी कि प्रधान मंत्री जो है, वो आपका अविस्वास मत हार जात तो आप कहेंगे पूरा मंत्री पर सतिस्तीफा जो है वो देगा, तो condition C कब होगी यह सब्सक्राइज में आ गया होगा, अंसर A वाला सही होगा, अगला रेक्ते हैं प्रस नंबर 83, कि विद्ध विद्यक सबसे पहले संसत के किस सदन में पेस किया जाता है, लोगसभा, राजस प्रकारों में से, तो option ABCD में से संसत के लोगसभा में विद्ध विद्यक पेस किया जाता है, और विद्ध विद्यक आपका किस प्रकार का विद्यक है, तो एक धन विद्यक में आता है, इसे सविदान की अनुच्शेद 110 में परिभासित किया गया है, अगला रसन देखते ह इनमें से किसे लोगसभा की कारिवाई जो है उनमें भाग लेने का अधिकार है परंतु मत देने का अधिकार जो है वो नहीं होता है परंतु मत देने का अधिकार जो है वो नहीं होता है परंतु मत देने का अधिकार जो है वो नहीं होता है कौन सा इनमें से जो है वो सही होग अंसर की बात करते हैं इन चारों में से, तो महा नयावादी आपका जो है, वो सही हो जाएगा, महा नयावादी जो है, इसके संदर में सबसे पहले तो आपको आर्टिकल पता होना चाहिए, कौन सा आर्टिकल होता है, 76 अनुच्छेद में इसकी नियुक्ति जो है, वो की जात में जो है, राश्पती जो है, वो चुनता है, आर्टिकल कौन सा है, 76 अर्टिकल है, और वरतमान में कौन है आपके महानयवादी, तो आप कहेंगे, के के वेडु गोपाल, जो है, वो महानयवादी है, के के वेडु गोपाल, इनका कारिकाल एक वर्स के लिए बढ़ा भी द सरकार के विरुद्द अविस्वास प्रस्ताओ संसत के कि सदन में लाया जाता है कि चलिया अंसर की बात करते हैं, तो आपका option किसी भी सदन में जो है, वो लाया जा सकता है, तो option आपका यहाँ पर C वाला सही होगा, उपर आपने आपको बताया था कितने कितने सांसत जो है, वो जरूरी होते हैं, अगला प्रसन है, लोकसभा का विगटन कौन कर सकता है, राश्टपत जो है, आपका option यहाँ पर सही होगा, आपको याद रखना है, एबल आपका option सही होगा, और लोकसभा का विगटन यहाँ पर हो गया, बाकी आपातकाल का जो आपका अनुचेद है, एक 352 है, 356 है, 360 है, वो भी आपको पता होना चाहिए, अगला देखते हैं, लोकसभा का न जो है, वो कौन होता है, आंसर की बात करते हैं, तो आपका प्रधान मंत्री जो है, वो सही हो जाएगा, क्योंकि उसकी मंत्री परसद होता है, और वही लोकसभा का यह नेता होता है, प्रधान मंत्री, इसमें सारे मंत्री परसद विभाग जो है, वो बटे होएते हैं, अग राश्टपती, वित्वमंत्री, कौन सा सही होगा, जो नियंत्रग और महाले का परिक्षक है, यह आप कहेंगे एक स्वतंत्र निकाय के रूप में जो है, वो काम करती है, तो चलिए अंसर की बात कर लेते हैं, तो आपका option है आपर, राश्टपती जो है, वो बिल्कुल सही हो यह लेखा परिक्षा और लेखा सेवा, उसका भी प्रमुख जो है, वो होता है, अंसर यहाँ पर राश्टपती होगा, इंग्लिस में हम इसे क्या कहते हैं, इसको इंग्लिस में हम CAG करके जो है, वो कहते हैं, CAG मतलब controller and auditor journal of India, यह जो है, इसकी इंग्लिस हिंदी में फुल अंसर बात देक्ष राश्टपती, बताइए कौन सा सही होगा, राज्यकी कारपालिका का प्रमुख कौन होता है, अंसर की बात करते हैं, अच्छा प्रसने याद रखेगा, जब राज्यकी बात होगी, तो आप कहेंगे राज्यकी कारपालिका का प्रमुख, राज्यपाल जो है वो होता है जिसको हम governor कहते हैं और ये मंत्री परसत की जो सला है उसके according जो है वो कार करता है कुछ मामले हैं इसमें राज को राज़पाल को अपने भी अधिकार दिये गाएं पर मंत्री परसत की सला के बिना जो है बहुत कम ही कार्य करता है बाकी एवला उक्षने आपर सही होगा अगला और इस वीडियो का लाश्ट प्रस्न देखते हैं इसके बाद एक प्रस्न हम आपसे भी पूछेंगे इसके अलावा चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके अवश्योड जाईएगा वीडियो लाइक सबी लोग अवश्य कर दीजेगा इसे प्रकार अच्छे जब रस्न हम प्रैक्टिस करते रहें शेर भी करते रहेगा नब्बे प्रस्न है भारत के राजिपाल की नियुक्ति कौन करता है प्रधान मंत्री, राश्पती, क्रह मंत्री या भारत के मुख्य नयाधीज बताईए कौन सा इन में से जो है वो सई होगा चलिए अंसर की बात करते हैं राजियों में राजिपाल की नियुक्ति कौन करता है तो आप कहेंगे राश्पति आपका औप्शन बी वाला वो सई होगा राश्पति जो है नियुक्ति जो है वो करता है तो सभी प्रस्न हुए हैं हमारे समाप, अब एक प्रस्न आपके लिए भी जैसा कि सभी वीडियो में आप आप से एक प्रस्न पूस्ते हैं तो इस वीडियो का आपके लिए प्रसने जिसका आंसर वीडियो के मेंन कमेंड में आपको बताना है कि मुख्यमंत्री की नियुक्ति किसके दोरा आज़रे को की जाती है A option है राश्टपती, B option है प्रधान मंत्री, C option है राज जिपाल और D option है विदान सभा अध्यक्षन इन जारों में से कौन सा सही होगा आपना आंसर वीडियो के मेंन कमेंड में टाइप बताईएगा लाइव टाइमिंग दो हैं दुपहर के 3 वजे और साम के 8 वजे तो लाइव आकर भी वीडियो आप देख सकते हैं प्रस्नो के प्रैक्टिस कर सकते हैं तो आज पर मैं इतना ही रखते हैं मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ ने प्रस्नो के साथ और टॉपिक के साथ अब तक के लिए नमस्कार चैहन